हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज मैं आपको जो grafting, सक्सेसफुल grafting, जो grafting का परिणाम, संतरे की grafting का परिणाम, इसके बारे में आपको जानकारी देना चाहता हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले इसका वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ सक्सेसफुल और grafting करते हुए भी grafting. आज मैं जो जानकारी देना चाहता हूँ कि भाई पौधा जो जम्भेरी का आप तैयार करते हैं वह एक वर्ष का जैसे हो जाता है, उसके बाद में आप उस पर आई बडिंग जो अंकुर कलम जो कहते हैं वहाँ भी कर सकते हैं। लेकिन अंकुर कलम का सीजन में नींबू वर्गीय जो भी है, मौसम्बी वगैरह वगैरह, संतरा है, इनका आपको कलम अगर से करने का है अंकुर कलम, तो आपके लिए किस प्रकार की कलमें चुनी जानी चाहिए। एक से दो माह पुरानी नई वाली लकड़ियाँ अंकुर निकालने के लिए उपयुक्त होती है। और सॉफ्टवुड grafting के लिए लगभग तीन से पाँच महीने की लकड़ी काम में ली जा सकती है grafting के लिए। सॉफ्टवुड grafting है तो इसकी जानकारी इसके पहले मैं दे चुका हूँ। अब रही बात, देखिएगा इसका जो Result मैं बताने जा रहा हूँ आपको, तो आपको यहाँ सैंपल के तौर पे मैंने किस प्रकार किया जाता है करके बड़े वृक्ष पे, बड़े पेड़ पे मैंने किया है जो दो साल का लगभग था। तो आप ऐसे बड़े वृक्षों पे कर सकते हैं, परंतु इतनी इससे बेस्ट अगर से आप छोटे पौधे पे करते हैं जो एक साल का पौधा एक, एक फीट हाइट का है, ऐसे पौधे पे अगर grafting करते हैं तो बहुत ही बेस्ट। कभी भी grafting छोटे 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 पौधे पे जब करते हैं तो उसका Result भी बहुत अच्छा मिलता है बड़े वृक्षों की तुलना में, बड़े पेड़ों की तुलना में। तो यहाँ एक आपको प्रयोग के तौर पे मैं बता रहा हूँ। तो दोस्तों इसका care किस प्रकार लेने का, अभी यहाँ सक्सेस हो गया है संतरे का कलम। आ, तो इसके रिलेटेड दो वीडियोज इसी के मैं पहले डाल चुका हूँ, एक grafting करते वक्त और दूसरा आ, अंकुर निकला हुआ था उस वक्त। अभी जैसे अभी चार पाँच सेंटीमीटर इसका ब्रांच बड़ा हो गया है, इसके लिए मैं अभी यह नया वीडियो आपको आपके लिए अपलोड करने जा रहा हूँ। तो देखिएगा अभी जब अंकुर निकलती तो उसकी care कैसे लेने का, इस पर आपको कीटक लग जाता है जिसे मावा कहते हैं, वह रस शोषक कीटक है, रस चूस जा चूसते जाता है और फिर प्लांट मर जाता है। तो इसके लिए आपको नीम की पत्तियाँ जो रहती है या तंबाकू का पत्ता, उसका रस जूस स्प्रे कर सकते हैं, या फिर मार्केट में इंसेक्टिसाइड मिलती है उसका भी आप स्प्रे इस पे हल्का स्प्रे कर सकते हैं। तो यहाँ स्प्रे आपको आठ आठ दस दस दिन के अंतराल में, दस दस दिन के अंतराल में करने का हल्का स्प्रे, ताकि जो मावा है और वाइट बग है यहाँ जो लगता है वहाँ आपका मर जाएगा। तो इस प्रकार इसका आपको care लेने का है। तो अभी और दूसरी चीज़, जो मूल पौधा है, मूल तना जो है, उसकी जो ओरिजिनल प्लेन प्लांट है उसकी जो भी ब्रांचेस है उसे जब स्प्राउटिंग निकलती है, अंकुर निकलती है, उसे तोड़ते रहना है। हमें सिर्फ बढ़ते बढ़ने देना है उन अंकुरों को जो grafting वाला पार्ट है, जहाँ से हमने कलमें की है, उसी के ऊपर के अंकुर को बढ़ने देने का है। और ओरिजिनल जो पौधे की ब्रांचेस जो है उसे सब कट कर देने की है, सभी एक भी ब्रांच रखने की नहीं ओरिजिनल पौधे की, ताकि पूरा फूड मटेरियल हमने जो अंकुर बांधा है या तो जो कलम की है उसके ही बड्स को या उसी लकड़ी को पूरा फूड मटेरियल मिले। तो इन फ्यूचर भी आप जब कभी पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन में प्लांट को पानी डालते हैं, उस वक्त care लेने का, कोई भी ग्राफ्टेड प्लांट हो उसके लिए यहाँ विशेष care है कि आपको ओरिजिनल प्लांट के यानी ब्रांचेस की ओर ध्यान देना है ताकि वह निकले ना। नहीं तो अगर से वो ओरिजिनल प्लांट की अगर से ब्रांचेस बढ़ जाती है तो हमें लगता है कि यह कलम का ही पेड़ है और वो इतना स्पीडली बढ़ता है, और कुछ दिनों के बाद पता चलता है कि जो ग्राफ्टेड पार्ट है वह मर जाता है और हम फिर दोष देते हैं पौधा बेचने वाले को। तो दोस्तों देखिएगा यहाँ इतना बड़ा हो चुका है, इस प्रकार care लेने का है। Thank you.